हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे crispy cheese balls और ये बहुत आसान रेसिपी है। ये cheese balls आज हम बनाएंगे बिना ब्रेड और बिना आलू के और बहुत ही क्रिस्पी ये cheese balls बनकर तैयार होते हैं। बाहर से क्रिस्पी, अंदर से सुपर सॉफ्ट और मेल्टेड चीज़ के साथ ये cheese balls बहुत ज़्यादा delicious बनते हैं। और साथ में हम बनाएंगे ये special peri peri cheese dip जो cheese balls का टेस्ट दुगना कर देगा। तो आज की ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी, तो आइए शुरू करते हैं। cheese balls बनाने के लिए हम लेंगे एक medium साइज़ का Onion और आधा medium साइज़ का Capsicum. और Onion और Capsicum को हमें एकदम बारीक बारीक सा चॉप कर लेना है। तो यहाँ पे Onion और Capsicum मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। आप यहाँ पे अपने पसंद के और भी वेजिटेबल्स जैसे कि गाजर ग्रेट करके भी ले सकते हैं या डिफरेंट टाइप के बेल पेपर्स होते हैं ना, उनको भी चॉप करके ले सकते हैं। अब हम एक पैन में गरम करेंगे एक टेबलस्पून Oil. इसमें हम ऐड कर देंगे फाइनली चॉप किया हुआ Onion और इसको थोड़ी देर के लिए हम करीब एक मिनट के लिए भून लेंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे चॉप किया हुआ Capsicum. इसको भी हम medium फ्लेम पर हल्का सा भून लेंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधा cup बॉईल किए हुए Sweetcorns. तो स्वीट कॉर्न को हम ऐसे नहीं डालेंगे, इसको थोड़ा सा मैंने कोर्सली ग्राइंड कर लिया है और उसको ऐड कर दिया है। और साथ में इसमें ऐड किया है मैंने एक teaspoon red chilli flakes, एक teaspoon oregano, half teaspoon black pepper powder और स्वाद के अकॉर्डिंगली इसमें डाल देंगे Salt. और थोड़ी देर के लिए इसको लो फ्लेम पर भून लेंगे। और अब इसमें हम ऐड करेंगे एक teaspoon ginger garlic paste. यहाँ पे मैंने रेडीमेड वाला यूज़ किया है, आप चाहें तो घर का बना हुआ भी ले सकते हैं। अब सारी चीज़ों को हम एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक cup पानी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को और पानी में थोड़ा सा बॉईल आने देंगे। जैसे ही पानी में बॉईल आना शुरू हो जाएगा हम फ्लेम एकदम लो कर देंगे और अब इसमें ऐड करेंगे एक cup Suji. Suji को हमें डालते जाना है और इस मिक्सचर को चलाते जाना है, जिससे क्या होगा कि सूजी में लम्प्स नहीं पड़ेंगे। और आप यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल भी लम्प नहीं पड़ा है। और थोड़ी देर में क्या होगा कि सूजी जो है ये पानी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगी। तो सूजी ने पानी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है, ये डो के फॉर्म में आ गई है। तो अब हम क्या करेंगे, फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको ढक देंगे और इसको हम छोड़ देंगे टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। तो जब तक हमारी सूजी फूल रही है हम तैयार कर लेंगे आज का स्पेशल डिप। तो इसके लिए मैंने एक पैन में एक टेबलस्पून Butter ले लिया है। Butter को मेल्ट होने देंगे और जब Butter मेल्ट हो जाए तो इसमें हम ऐड करेंगे एक टेबलस्पून मैदा और लो फ्लेम पर मैदे को अच्छे से भून लेना है। बस हमें इसका कलर नहीं चेंज होने देना है, बस हल्की सी खुशबू आने लग जाए, बस उतना ही भूनना है। और अब इसमें हम ऐड कर देंगे आधा cup दूध और जल्दी से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको लगातार चलाते रहेंगे ताकि इसमें लंप ना आ जाए।
और आप देख सकते हैं मैदा अच्छे से दूध के साथ मिक्स हो गया है। अब हम इसको लो फ्लेम पर चलाते जाएंगे जब तक कि ये मिक्सचर थिक ना हो जाए इस तरह से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ये जो मिक्सचर है ना, ये थिक हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कप Milk. अच्छे से मिक्स करेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए मैंने यहाँ पे Milk ऐड किया है। और अब इसमें हम ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून Peri peri मसाला। ये कहीं भी मार्केट में आसानी से मिल जाता है। इसमें सारे स्पाइसेस ऐड किए हुए हैं तो और कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। और एक चीज़ स्लाइस हम ऐड करेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर में चीज़ स्लाइस भी मेल्ट हो जाएगा और अच्छे से मिक्स हो जाएगा सॉस के साथ। तो ये देखिए हमारा ये जो सॉस है ना, बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया है। अब हम इसमें स्वाद के अकॉर्डिंगली Salt डाल देंगे, क्योंकि चीज़ में भी Salt रहता है और जो Peri peri मसाला हमने ऐड किया तो उसमें भी Salt रहता है। तो यहाँ पे हमें थोड़ा Salt ध्यान से डालना है। और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। ये देखिए हमारा Peri peri cheese dip बिल्कुल तैयार है। इसको अब हम बोल में सर्व करेंगे। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी। अगर आपको लगे कि चीज़ डिप की कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी हो गई है तो आप इसमें थोड़ा सा दूध डाल करके इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हैं। और इधर हमारी सूजी भी अच्छे से फूल कर तैयार हो गई है, ये देखिए। और ये मिक्सचर थोड़ा ठंडा भी हो गया है, मतलब पूरा ठंडा नहीं हुआ है, हल्का सा वार्म है। अब इस मिक्सचर में हम थोड़ा सा ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, इससे टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और देखने में भी सुंदर लगेगा। और अब इस मिक्सचर को अच्छे से मिलाना है हमें और इसका सॉफ्ट सा डो तैयार करना है। इसमें पानी वगैरह डालने की और ज़रूरत नहीं है, बस हमें इसको अच्छे से गूँथ लेना है, डो के फॉर्म में ले आना है। ये देखिए, ये देखिए अच्छे से नीड कर लेना है और इस तरह से हमारा ये सूजी का डो तैयार हो जाएगा। अब हम इसमें से छोटे-छोटे बॉल्स अलग करेंगे। तो इस तरह से लेमन साइज़ के बॉल इस डो में से हम लेते जाएंगे और इसको इस तरह से फ्लैट करके एक कप के शेप में बना लेंगे। ये देखिए, और इसके अंदर हम स्टफ़ करेंगे चीज़। तो यहाँ पे मोज़रेला चीज़ मैंने लिया है, या जो पिज़्ज़ा में हम चीज़ डालते हैं ना, वो चीज़ मैंने यहाँ पे लिया है। उसको छोटे-छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है और क्यूब्स को हम इसके अंदर भर देंगे, अच्छे से क्लोज़ कर देंगे चारों तरफ से। और ये देखिए इसको बॉल का शेप दे देंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ सा ये चीज़ बॉल हमारा रेडी हो गया। इसको साइड में रखते जाएंगे। इसी तरीके से सारे cheese balls हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये बनाने में कितना ज़्यादा इजी है। तो ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे ढेर सारे मैंने cheese balls बनाकर तैयार कर लिए हैं। और जितना डो मैंने बनाया है ना, इसमें 16 cheese balls हमारे बनकर तैयार हो जाते हैं। अब cheese balls को हमें फ्राई करना है गर्मा गर्म Oil में। तो यहाँ पे Oil जब एकदम गर्म हो जाए तो हम फ्लेम medium कर देंगे और medium फ्लेम पर cheese balls को हमें फ्राई करना है। बस ध्यान रखना है कि जो Oil है ना वो अच्छे से गर्म होना चाहिए और cheese balls को अलट पलट कर चारों तरफ इवनली फ्राई करेंगे और इनको तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और क्रिस्पी ना हो जाए। आप चाहें तो इन cheese balls को अप्पे पैन में भी फ्राई कर सकते हैं हल्का सा Oil लगा करके, या फिर आप इनको एयर फ्राई भी कर सकते हैं। और ये जो चीज़ बॉल है ना, आप इनको बनाकर एक वीक तक फ्रिज में रख सकते हैं और जब भी आपका मन करे आप इनको फ्राई करके सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारे जो cheese balls हैं ना, ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं, कितना बढ़िया सा कलर आ गया है और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो गए हैं। तो इनको अब हम Oil से निकाल लेते हैं और एक बोल में रखते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया cheese balls बने हैं। तो इसी तरीके से सारे जो cheese balls हमने बनाए हैं ना, उनको फ्राई कर लेंगे। आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी पैक करके इनको दे सकते हैं। तो जब भी आपको cheese balls बनाना हो, आप एक दिन पहले इनको तैयार करके फ्रिज में भी रख सकते हैं और जब भी आपको सर्व करना हो या लंच बॉक्स में देना हो, आप इनको तुरंत से फ्राई करके लंच बॉक्स में दे सकते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया cheese balls हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। लग रहे हैं ना देखने में बहुत ही ज़्यादा कुरकुरे और yummy. तो अब हम इनको गर्मा गर्म सर्व करेंगे Peri peri cheese dip के साथ। और ये जो डिप हमने बनाई है ना, इसके साथ cheese balls का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आइए अब चीज़ बॉल को हम ट्राई करके देखते हैं। ये देखिए ऊपर का लेयर इसका कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना है और आप देख सकते हैं अंदर हमारा मेल्टेड चीज़ कितना बढ़िया लग रहा है देखने में, है ना दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा yummy. आप भी इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके घर में भी बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को ये काफ़ी पसंद आएगा। तो I hope दोस्तों आपको आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो मिलते हैं एक ऐसी ही बहुत ही आसान और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।